In figure DE is parallel to BC. If AE by AC is 2 by 5 and AB is 15 centimeters, find AD. हमें दिया गया है कि DE parallel to BC है। अगर ये क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की फॉर्म में आता है तो आप जानते हैं कि BPT से AD to DB is equals to AE to EC ये भी होता है और AD to AB is equals to AE to AC. AD to AB की रेशो AE to AC के रेशो के इक्वल हो जाती है और BD to AB की रेशो CE to AC के रेशो के भी इक्वल हो जाती है। अगर आपको वन मार्क में आता है तो ये प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट लगा सकते हैं और आंसर निकाल सकते हैं। एक नंबर में आता है तो ये फॉर्मूलाज डायरेक्ट लग सकते हैं और आप बड़ी आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। लेकिन अगर ये आपको टू या थ्री मार्क्स का आता है तो इस स्टेप से इस स्टेप तक आना होगा। तो अभी हम इसे टू मार्क्स की तरह करने जा रहे हैं और हम जब इस स्टेप पर पहुंच जाएंगे तो आप अगर वन मार्क में आता है तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगा सकते हैं। हमें मिला है in triangle A B C D E is parallel to B C, therefore by BPT theorem AD to DB is equal to AE to EC. अब हम क्या करेंगे, इनको उल्टा कर देंगे रेशोज को, दोनों तरफ हम वन को ऐड कर देंगे। इससे DB plus AD and AD is equals to EC plus AE और ऐसे आ जाएगा। DB plus AD, DB plus AD AB बन गई और ये AD ही रहा। इसी तरह EC plus AE, EC, EC plus AE AC बन जाएगी और हम फिर से उल्टा कर देंगे। ये फॉर्मूला आप डायरेक्ट लगा सकते हैं, ये आपके ncert के एग्जाम्पल वन में भी समझा रखा है। अब अपने पास AD to AB की रेशो AE to AC की रेशो के इक्वल आ चुकी है। ये रेशो हमको मिली है टू इस टू फाइव, ये यहाँ पुट कर देंगे। इसके अलावा हमें AB भी फिफ्टीन मिला है तो वो भी डाल देंगे, AD निकल जाएगी। AD six centimetres है। अगर ये क्वेश्चन वन मार्क में आए तो आप डायरेक्ट ये फैक्ट यूज़ करें और आंसर निकाल लें।